लोटस प्रिणिंसी घर में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे प्री डाइबेटिक लोगों को फालू करने चाहिए यह डाइट टिप्स डाइबेटीस का नहीं होगा खत्रा तो कौन से टिप्स आपको फालू करने यह मैं आपको बता रहा लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपसे बोलना चाहूँगा चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्क्राइब कर लें बैल आइकुन की घंटी बजाए दें जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिलें तो आही हो जाती है डायबेटीज होने पर ब्यक्ति को कई तरह के लक्षण नजर आते हैं जैसे बजन कम होना मुह सुखना पेसाब ज्यादा आना और भूख ज्यादा लगना आधी सरीर में बिलेट सुखर लेबल बढ़ने और डायबेटीज की समस्या हो जाती है लेकिन कि आप जानते हैं डायबेटीज होने से पहले ब्यक्ति प्रीडायबेटिक और इंसुलीन रेजिस्टेंस को की स्रेडी में आता है प्रीडाबेटिक होने पर अगर ब्यक्ति अपनी डाइट के साथ हेल्दी लाइवश्टाइल को फालो करें तो कई गंभीर समस्याओं से बचा जा सकता है पहला है आम का सेवन कम करें गर्मियों का सीजन में अधिकतर लोग आम का सेवन बहुत ज्यादा मात्रा में कर लेते हैं जिस कारण बेलेट सुकर लेवल भर सकता है आम का गलैसेमिक इंडेक्स ज्यादा होता है जो शरीर के नुक्षान शरीर को नुक्षान पहुचा सकते हैं ऐसे में गर्मी में प्री डायबेटिक लोगों को आम के साथ पपिते का भी कम सेवन करना चाहिए दूसरा अक्रोट और बादाम का सेवन करें प्री डाइबेटिक लोगों को डाइट में अक्रोट और बादाम का सेवन अबस्र करना चाहिए इन चीजों में हेल्दी फैट होता है जो सरीर के लिए फाइदेबंद है ऐसे में कोशिज करें कि रात को इन चीजों को भिगो कर रखें और सुबह उठकर इन चीजों का सेवन करें कीवी और सेव का सेवन करें pre-diabetic लोगों को डाइट में कीवी और सेव को अभस्त सामिल करना चाहिए इन दोनों फ़लों का glycemic index करफी कम होता है इस जिस कारण इनके 7 से बिलड सुगर लेवल कंट्रोल होने के साथ सहर की इमिनिटी भी मजबूत होती है बालेंस मिल का 7 करें प्री डैवोडिक लोगों को बिलड सुगर लेवल बढ़ने से रोकने के लिए बालेंस मिल का 7 अबस्तर करना चाहिए डाइट में कार्बोहाइडरेट, पॉर्टीन और फाइबर युक्तुच चीजों का एक बैलाइंस मिल का सेवन करें ऐसा करने से सरीर को तागत मिलने के साथ हेल्दी भी रहेगा प्री डाइबर्टिक लोगों को डाइट टिप्स फालो करनी चाहिए हालें कि अगर आपको कोई दूसरी बिमारी है तो डॉक्टर से पूछ के ही आप अपनी डाइट को फाइनल करें तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कशा लगा हमें अवस्ते बताएं धन्रवाइब